अगर मेरे आका की इज्जत पे हाथ डालोगे तो अभी तो हम कर्बला मैदान में इकट्ठा हुए हैं, उनकी इज्जत के लिए हम शहरों को भी कर्बला बना देंगे।
उस सभा में मैंने जो कहा है उस पर मैं कायम हूँ। हमारे बच्चों को जो जब चाहे आतंकवादी के नाम पर उठा सकता है, रोज बच्चे उठाए जा रहे हैं। तो हजारीबाग के बरही में एक सभा थी, उस सभा में भीड़ थी, अहोनी है। उस सभा में मैंने जो कहा है उस पर मैं कायम हूँ। कर्बला को लोग समझते क्या हैं? कर्बला में मेरे मामे हुसैन का खेमा जलाया गया, पानी बंद किया गया, भूखे प्यासे तड़पाया गया, उनके बच्चों को शहीद किया गया, उनको भी शहीद किया गया। उसी इमाम हुसैन के नाना की इज्जत पर कोई हाथ डाले और हम चुप रहेंगे? कहां से संभव है? तो कर्बला में तो सब कुछ मेरा लूटा, भूख प्यास से हमको तड़पाया गया, हमारे सरकारों को तड़पाया गया। आखिर कर्बला को समझ कर यू टर्न लोग देते क्यों? क्या समझ रहे हैं लोग? बड़ी हैरत है कि कर्बला के यजीद का अत्याचार समझ में आ गया और इमाम हुसैन वालों का सब्र समझ में नहीं आया। उसी सम्मेलन में मैंने प्रस्ताव पारित कराया पब्लिक की अदालत से कि इस वक्त देश में हमारे बच्चों को जो जब चाहे आतंकवादी के नाम पर उठा सकता है, रोज बच्चे उठाए जा रहे हैं। 20 साल 18 साल बच्चे हमारे जेल की सजा काट कर बाइज्जत बरी हो रहे हैं, लाइफ क्रॉस। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत पे कोई कहीं से हाथ डाल दे रहा है। हमारे बच्चे अगर सड़क पर निकल जाए आंदोलन करने के लिए, दुख व्यक्त करने के लिए, प्रोटेस्ट करने के लिए, तो गोली मार दी जा रही है और ये कहकर मार दिया जाता है कि उसने पत्थर चलाया इसलिए मैं गोली चला रहा हूं। वाटर कनाल नहीं इस्तेमाल कर सकते थे। आज तक उसकी कोई कमेटी नहीं बनी, जबकि मैंने कहा था कि हाई कोर्ट के जज की निगरानी में एक कमेटी का गठन कर दीजिए, निकालिए सीसी फुटेज, देखिए गोली किधर से आई है और पत्थर कहां से आ रहा है। सारी दुनिया ने मीडिया के माध्यम से देखा और जो लड़कों ने विजुअल बना बना कर वायरल किया उसे भी देखा कि छोटे छोटे 12 साल 13 साल के बच्चों को भून दिया गया रांची में।
तो कर्बला में सब लुटा दिया मेरे इमाम हुसैन ने, लेकिन इंसानियत को तो नहीं टूटने दिया, आदमियत को नहीं टूटने दिया, मानवता को घायल नहीं होने दिया। तो हम कर्बला बना देंगे, यही तो है कि सब कुछ लुटाने के बाद भी हम इंसानियत को नहीं लुटने देंगे। लेकिन हैरत है, कर्बला का यजीद लोगों को याद रहा, इमाम हुसैन याद नहीं रहे। अब तो वक्त आ गया है ना कि दो कानून बन जाना चाहिए और लोग बना दें। आने वाले दिनों के लिए देश हित में, समाज हित में बेहतर होगा, बना दें। पहला नामूस रिसालत पर कानून बना दें कि कोई भी व्यक्ति अगर पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत प्रतिष्ठा पर हाथ डालेगा, उस पर देशद्रोह का केस होगा। और दूसरा, मुसलमानों की जान, माल, इज्जत, आबरू, प्रतिष्ठा, मस्जिद, मंदिर की सुरक्षा के लिए बहुत सारे कानून बने हैं, एक कानून बना दें।